दोस्तो अगर आपके Android phone में navigation बार दिया हुआ है और आप चाहते हो कि उसमें कुछ animation लगाया जाए तो आज की सुड़ में मैं आपको बताऊंगा कि navigation बार में animation कैसे लगाया जाता है अब जो आप यहाँ पर देख रहे हो मैं यहाँ पर अगर टच करूँ तो आप देख सकते ह आपके पास कोई भी Android phone हो नेविगेशन बार जो होता है यहाँ पर अगर आप कभी भी टच करोगे तो एक अलग सा animation यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा तो यह जो animation है यह लगाने के लिए आपको एक application की ज़रुरत पड़ेगी जो की है यहाँ पर आप देख सकते हो अब मैं इसे जो है open कर देता हूँ इस application को open करने के बाद आप देख सकते हो कि कुछ इस तरह का interface आपके सामने आ जाएगा इसे पहले सबसे पहले तो कुछ permissions देनी होगी जो कि मैंने पहले ही allow कर दी है यह जो interface इसमें आपको कई सारे animations देखने को मिल जाएंगे बहुत सारे animations है इसमें आपको जो भी animation पसंद आएगा आप यहां से select करके लगा सकते हो जैसे कि अब मैं यहां पर यह animation ले लेता हूँ तो आपको यहां पर देखने को मिलेंगे कि यह सारे जो है यह animations इन में से कोई भी animation आप लगा सकते हो या तो फिर random animation भी select कर सकते हो तो मैंने यहां पर random पर click कर दिया तो ये है pro में pro version में तो ये आप हम नहीं लेंगे तो फिर से back चलते है इसमें ads बे देखने को मिलती है कुछ तो पहला हम देखेंगे ये जो है ये games और implosive इसके उपर देखेंगे तो इसमें आपको मिल जाते हैं काफी सारे animations है तो random मैं select कर देता हूँ random select करने के बाद आप यहाँ पर देख सकते हूँ जैसे मैंने इस पर दबा दिया तो यहाँ पर animation जो है वो change हो चुका है जिस वक्त भी आप navigation bar पर touch करोगे तो आपको एक अलग animation देखने को मिलेगा जो कि अब आप यहाँ पर देख सकते हूँ क्योंकि आप यह हमने select किया था random तो यह जो है randomly अलग-अलग animations हमें देखने को मिल रहे है तो और भी हम कई सारे यहाँ से animations लगा सकते है तो यहाँ पर और भी जो है कुछ animation जो है free है और कुछ जो है paid है तो काफी सारे free animations आपको यहाँ पर मिल जाएंगे फिर से हम random select करेंगे और देखेंगे कि कौन से कौन से animations देखने को मिलते है तो आप देख सकते हो यहाँ पर जब मैं क्लिक करता हूँ तो देखिए यह एक अलग टाइप के animation के वज़े से हमारे phone में कुछ अलग सा feel और look देखने को मिलता है तो यह जो है यह app आप किसी भे Android phone में install कर सकते हो और अपने navigation बार में अलग-अलग animation लगा सकते हो मैंने यह जो application है Mi A3 में install की है जिसमें physical buttons नहीं है और यह जो है यहाँ पर navigation बार दिया हुआ है तो इसमें काफी अच्छा look भी इसमें देखने को मिल जाता है तो दोस्तो यह थी आज की छोटी सी वीडियो उम्मीदे आपको आज की वीडियो पसंद आई होगी अगर वीडियो पसंद आती है तो लाइक जरू कर देना चैनल को सब्सक्राइब और शेर भी जरूर कर देना मिलते हैं दोस्तो अगली बार नई वीडियो के साथ तब तक के लिए आपना ख्याल रखिए बाई बाई